जो एविदेंस कलेक्ट वें सिसी टीवी और बागी सब चीजों के आदार पर उसके बियाप हम लोगों ने पांच लोगों गिरबदार किया अभी तक कितने अभी डिटेंट किया हैं क्या और रेट्स वगरा चल रही हैं सस्पेक्ट को पता हैं जो सस्पेक्ट आ रहे हैं जिनके खिलाब एविदेंस मिल रहे हैं उनको गिरबदारी करने के लिए सिकरी बाकि लोगों को भी हम गिरबदार करेंगे सर इसमें मास्टरमाइंट कौन है या उसके सहीयोगी कितने है अब्दुलमलीक का भी नाम आ रहा है उसकी क्या प्रोपाइल है क्या रोज़का उसका है अभी इनिष्टिकेशन एक दी नीगी वाए इनिष्टिकेशन चलते गरे तो जितने तक्त्रे आ रहे है जिस तरीके से जह पर निक रहे हैं तो अब्दुलमलीक के द्वारा इसका विरोध किया गया था इसे जितने भी लोग जिन्होंने पैट्रोलम फैका है या पुलीस पर इलेगल वैपन से फाइरिंग किये या पत्थरबाजी किये सब लोग आइडेंटिफाई कर रहे हैं और सब के खलाब हम सक्सक्त कारवाई कर रहा हैं और उसके इसाब से हम उनको बाकी जीजों में सामेगा हैं और तकर चारे बजे करीब ना हम पोचे महापे 3.5 बीजे करिए हम पोचे पोचने के बाद महापे फट्थर हुए थे ला हुए इसके बाद थोड़ की मसीन पढ़ी तो पत्तर फेका मास से हम निगम में ह तोडने का लगा दी हमारी सारी गाडियों में समय हम पुरे हम वे हम दो सो करम चाहिते हैं व में हमारे करम चाहिए बढ़ती है यह कि उस्ट में बढ़ती है इनको पता नहीं खाली यह भागी सब के सबके लोगों कि मेरे तो यह आई है मेरे दो एक प donated मारे हैं वागि हमारे सारे करम्चारी का बैसरा उताब हा है किसी के सिर में लगी किसी के हिहां लगी एक तान कि membrane सब देखी हम लोगा पूरी सिच्वीशन को अच्छे से स्टक्राडी करके अर लीगल पॉइंस क्या है और सरकार की जो एकवाल है, उसको कैसे एस्टैबलिश करना है, सरकार के अगेंस अगर कोई भी कारवाई होगी, तो जो भी उसमें क्रिमिनल लोग है, उनके विरुद कारवाई होगी, अभी हम लोग पहले पूरा सिचुएशन स्टडी करके, फिर जाके मानी मुख्यमंतरी ज देन देन वी विल कम आउट विदी ओर्डर्स विच विल भी इशुट तोड़े, उनका प्रॉपर इलाज हो जाए, उनको पूरी किर्सा सुधा होगी, दंगाईों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कारवाई की जाएगा, इस पुली दिमॉलिशन ड्राइफ शुरूर हुआ, प पूर्स लगाई गई, अतिक्रमन की कारवाई के लिए जितनी फूर्स रिक्वायर होती है, वो लगाई गई, लेकिन कुछ अराजक तत्रों के द्वारा, अनप्रवोग्ड, अन्हांड, अंटज्ड तरीके से, पूरी कारवाई होने के बाद भी, बड़ी मात्रा में, उनके माध्यम से, मैंने आपको तीस तारिक के फूटेज दिखाई, किसी चत पर कोई पत्थर नहीं था, तो जिस दौरान ये सारी विदिक प्रक्रिया चल रही थी, जब हम सुनवाई कर रहे थे, माननी उचनेयाले सुनवाई कर रहा था, तो चतों पर पत्थर उस दौरा हमारे ओफिसर्स ने, उसके बाद जब पहली जो पहली माब जो आई, पत्थरों के साथ, उनको डिस्बर्स कर दिया गया, तो दूसरी माब आई, जिनके हाथों में पेट्रॉल बम थे, जो फ्यूल होता है, उसकी प्लास्टिक की बॉटल्स थी, उसमें उन्होंने आग इंग ने किसी भी प्रकार का फोर्स इस्तेमाल करना शुरू भी नहीं किया था, देवर बिजी इंग डिमॉलिशिंग द इस्ट्रॉक्ट्रॉक्टर, हल्जवाने की स्थिति को देखते हैं, बहुत चिंदत्य, बहुत दुखी दूए, हल्जवानी का इतिहास, शान्त, सव भार भाई चारे काता है, तरक्की काता है, आज हम बहुत सर्मिंदा हैं जो इस्ति कियां वहाँ पैदा हुए हैं, मैं इस समाई इस पे नहीं जाना चाहूंगा कि कौन दोशी है, कहां क्या गल्टियां हुई हैं, लेकिन इतना आउशिक कहूंगा कि सभी पक्सुन को शान् भी आज़रू के लोग दिन से भी बात्ची की वह बहुत जुपी भी हैं, और वो प्यास्रत हैं कि लोग सर्थ चध्वो जो करके याँमार करें, और दोनूँ पक्षूं को पृशासन को भी धहर यदि यार्व सहयं रखने की आवस्कता हैं, और दूसे पक्ष याशूं को झाल झाल